हेलो एवरीवन, मैं हूँ पूजा और आप सभी का वेलकम है मेरे चैनल Bitti's Kitchen में। तो आज देखिए हम बनाने जा रहे हैं sabudana ki khichdi। तो ये हमने लिया है, नवरात्र चली रहे हैं तो हमने सोचा क्यों ना sabudana ki khichdi बनाते हैं। तो ये हमने लिया है छोटा वाला साबूदाना है, इसको हमने दो कटोरी साबूदाना लिया है। दो कटोरी साबूदाना में हमको इसको भिगोना है तो हम इसमें डेढ़ कटोरी जो है पानी डालेंगे। पानी बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, इतना ही डालना है कि वो मतलब अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाए और खिला खिला रहे साबूदाना। तो ये इसको हमने चार पाँच घंटे के लिए छोड़ दिया था सोख होने के लिए। आप देखिए कितना खिला खिला है, मतलब पूरा पानी एब्जॉर्ब हो गया। अब हमने एक पैन लिया है, इस पैन में हमने डाला है दो स्पून, फुल स्पून हमने घी डाला हुआ है। घी से हम बनाएंगे। तो अब हम इसमें क्या करेंगे, सबसे पहले हम moongfali डालेंगे। moongfali को हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे, अच्छे से मतलब तल लेंगे। जब ये पूरी क्रिस्पी हो जाएंगे तब हम इनको बाहर निकाल लेंगे। तो ये देखिए हमने moongfali ली है, हमने एक कटोरी moongfali ली है, हाफ़ कटोरी, बहुत ज़्यादा भी ओवर नहीं करना है। अब ये हो गई है, अब हम इनको निकाल लेंगे। Sabudana ki khichdi एक ऐसी चीज़ है मतलब कि आप उसको व्रत हैं कि नहीं हैं, आप ऐसे भी बढ़िया शाम की चाय के साथ बढ़िया बनाइए और बहुत अच्छा टेस्टी बनती है बहुत sabudana ki khichdi। तो आप उसको ऐसे भी खा सकते हैं, कोई ज़रूरी नहीं कि व्रत में ही आप खाएं उसमें। अब देखिए हमने इसमें एक स्पून घी और हमने ऐड किया था, फिर हमने एक टीस्पून हमने ज़ीरा इसमें डाला है। अब ये हमने चार से पाँच जो है वो हमने कड़ी पत्ता लिए हुई हैं, वो हमने डाला इसमें। फिर हमने ये लगभग तीन हरी मिर्च, बड़ी मिर्च थी तो वो हमने डाली हैं। आप अपने अनुसार कितना आपको तीखा पसंद है आप उस अकॉर्डिंग आप मिर्चियों का यूज़ कर सकते हैं। ये जब थोड़ी सी फ्राई हो जाएंगे हल्के से ही, तब हम इसमें देखिए आलू डालेंगे। आलू आप बॉईल भी डाल सकते हैं, बट मैं रिकमेंड करूँगी कि आप ऐसे ही मतलब दो हमने स्मॉल साइज़ आलू ली थी तो वो हमने इसको छोटे-छोटे साइज़ में हमने क्यूब में कट कर लिया और उनको हम फ्राई करेंगे घी में। तो इससे क्या होता है कि ये थोड़ी सी क्रंची मतलब रहती है। अगर हम बॉयल वाली लेते हैं तो वो मैश हो जाती है, वो इतनी अच्छी नहीं लगती है, लेकिन आप उसका भी यूज़ कर सकते हैं और आप ऐसे भी बना बनाइए, आपको बहुत अच्छा लगेगा। तो आप इसको मतलब अच्छे से फ्राई करिए और फिर जब तक आप मतलब इसको या तो आप चाकू से देखिए या फिर एक स्पून से आप देख लीजिए, तब ये मतलब जब आप इसको एक प्रेस करेंगे तो फिर ये अच्छे से जो है अगर मतलब फूट गई तो इट मीन्स कि वो आलू पक गई हैं, तब आप अदर चीज़ें डालिए। अभी देखिए हमने इसमें जो है व्रत वाला नमक डाला हुआ है डेढ़ स्पून। तो हमने व्रत वाला नमक अभी जो हमने पहले ही डाल दिया, इसलिए डाल दिया जिससे कि आलू जो है वो मतलब थोड़ी जल्दी सॉफ्ट हो जाएंगे। ऐसा वो पकने में अभी थोड़ा टाइम टेकिंग हो जाता है, तो इसलिए पहले डाल दो तो आलू जो है वो अच्छे से सॉफ्ट होके फिर अच्छे से पक जाएंगी। तो ये देखिए जब ये थोड़ी सी ब्राउन होने लगेंगी आप और उसके बाद फिर हम साबूदाना डालेंगे।
ये देखिए अब हम एक आलू ली, हमने इसको देखिए ऐसे दबा के देखिया तो ये जो है फूट गई। तो इट मीन्स कि आलू जो है वो पक चुकी है। अब हमने इसमें थोड़ा सा ginger डाला हुआ है, एक ग्रेट करके एक स्पून लगभग ginger डाला है। आप लोगों के यहाँ व्रत में ginger खाया जाता है, हमें अदरक खाया जाता है कि नहीं खाया जाता है, तो जो चीज़ें आपके यहाँ खाई जाती हैं आप उनका यूज़ करें। हमारे यहाँ खाया जाता है तो इसलिए हमने अदरक का यूज़ किया है, अच्छा फ्लेवर आ जाता है। हमने यहाँ पर दो स्मॉल साइज़ टमाटर लिए हैं, उनको हमने डाल दिया। टमाटर को जब तक हम मतलब थोड़े से मैशी नहीं हो जाएंगे तब तक हम उनको पकाएंगे इसी तरह। तो ये देखिए यहाँ पर हम टमाटर जो है वो कुक कर रहे हैं और वो थोड़े थोड़े मैशी भी होने लगे हैं। अब इसमें हमने black pepper का यूज़ किया हुआ है, Kali mirch, आपके यहाँ Kali mirch खाई जाती है तो आप उसका भी यूज़ कर सकते हैं। Kali mirch का अगर पाउडर नहीं है तो आप उसको जो क्रश करके आप डाल सकते हैं, बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। अब इसको अच्छे से मिक्स कर लीजिए। अगर मेरी रेसिपीज़ आपको अच्छी लग रही हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए और शेयर करिए, जिससे मुझे मोटिवेशन मिले कि मैं आपके सामने और भी ढेर सारी रेसिपीज़ लेकर आऊँ। अब देखिए हमने क्या किया है, इसमें जो भी सोख साबूदाना था वो हमने इसमें डाल दिया है। हम इसको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और मिक्स करने के बाद हम इसको बहुत अच्छी तरह से फ्राई करेंगे। आप अगर आपने सोचा कि मतलब हम साबूदाना तो सोख है और इसको सिर्फ ऐसे ही बस हल्का सा मिक्स किया और ये पक गई, मतलब हो गई खिचड़ी रेडी, तो ये बहुत ही मतलब गलत है, नहीं ऐसा होगा, वो बहुत ही सॉगी टाइप में रहेगी। तो आप इसको प्रॉपरली जो है दो मिनट मतलब मीडियम फ्लेम में दो से तीन मिनट इसको अच्छे से फ्राई करिए। अभी देखिए हमने क्या किया था, moongfali के दाने डाल लिए थे। moongfali के दाने आप सबसे लास्ट में डालिएगा, ये नहीं कि पहले ही आपने डाल दिए। लास्ट में डालेंगे तो उससे क्या होगा, क्रंचीनेस रहेगा जब आप खाएंगे। तो moongfali के दानों को आप सबसे लास्ट में डालिए। अब हमने देखिए इसमें धनिया डाल दिया, धनिया से भी बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा, तो धनिया तो मतलब कंपलसरी आपको अच्छे से डालना ही डालना है। अब हम इसको दो से तीन मिनट जो है इसको अच्छे से हम फ्राई करेंगे। और नींबू, नींबू तो मीन्स कि कंपलसरी है ही, धनिया और नींबू के बिना तो मतलब कोई डिश हो ही नहीं सकती है। तो यहाँ पर हम पूरा फुल एक नींबू डालेंगे। तो अभी हमने इसको हाफ में कट कर लिया, पहले ये इसके बीज हटा लिए थे हमने, फिर ये नींबू डाला। नींबू से बहुत ही फ्रेशनेस आ जाती है और बहुत अच्छा फ्लेवर आता है नींबू से भी। तो नींबू तो मतलब डालना ही डालना है आपको। तो इसको अब आप ऐसे हिलाते डुलाते आप इसको पकाते रहिए और ये रेडी हो जाएगी। और आप इसको फिर चाय के साथ खाइए। व्रत है तो व्रत में तो बहुत ही गजब लगेगी आपको sabudana ki khichdi। और ये देखिए कितनी प्यारी बन के रेडी हुई है। तो बस आप क्या करेंगे, बस सब्सक्राइब बटन दबाइए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और रेडी हो गया ये आपका।